बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ rasmalai की recipe जो कि मैं अभी आपके सामने मिनटों में रेडी कर लूँगी। और आप भी मेरी रेसिपी को फॉलो करके इसी तरह ही शानदार रेसिपी बना सकते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए सिर्फ़ एक Litre दूध, जो कि मैंने कच्चा लिया है क्योंकि हमें क्रीमी मिल्क चाहिए था, तो बलाई उतरा हुआ नहीं लिया मैंने। कच्चे दूध को मैं अभी बॉयल दिला देती हूँ। अभी इसमें बॉयल आ जाएगा। ये देखिए बॉयल आ रहा है। तो इस टाइम पे मैंने इसमें डाला है एक कप चीनी का और तीन से चार सब्ज़ इलायचियाँ कूट के डाल रही हूँ। तो अभी जब तक इसको बॉयल आता है तब तक अपनी फ्लेम को जो है वो मीडियम ही रखना है। ये देखिए ये अब जो है वो बॉयल आ गया है, चीनी भी मिक्स हो गई है। तो अब हम अपने दूध को medium low to medium flame पे जो है करने के लिए छोड़ देंगे, यहाँ तक कि ये सात सौ मिलीलीटर के करीब रह जाए, मतलब इतना गाढ़ा चाहिए हमें। तो दूसरी तरफ हम रेडी कर लेते हैं rasmalai. इसके लिए मैंने एक बॉल लिया है, बॉल में एक कप डाला है ड्राई मिल्क पाउडर। तो आप ये इस बात का ख्याल रखेंगे कि मिल्क पाउडर चाहिए, चाय वाला आप नहीं लेंगे। इसमें मैंने डाला है बेकिंग पाउडर वन टीस्पून और वन टीस्पून मैं इसमें डाल रही हूँ मैदा ऑल पर्पस फ्लोर। तो इसको हम करेंगे अच्छी तरह मिक्स। ये हो गया है मिक्स। तो इसके लिए अब हमें मज़ीद एक अंडे की ज़रूरत है, जिसको मैंने बीट कर लिया है। तो वो मैंने अंडा सारा ही इकट्ठे डाल दिया क्योंकि मीडियम साइज़ का अंडा था, रूम टेम्परेचर पे था। तो अगर आपको ज़्यादा बनानी है तो आप ड्राई मिल्क पाउडर अगर डबल करें तो फिर अंडे अंडे भी आप दो लेंगे या तीन डालेंगे। तो अब जो है मैंने इसमें अंडा मिक्स करने के बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ two tablespoon cooking oil. घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने कुकिंग ऑयल डाला है। ये देखें, ऑयल डालने के बाद आ, हमारे इसका बैटर का जो टेक्सचर है वो बिल्कुल क्रीमी सा हो गया है। तो अभी जो है दो मिनट में इसकी हार्ड सी डो रेडी हो जाएगी। इसी तरह हाथ से ही मिलाएं इसको, हमने ज़्यादा हार्ड नहीं बनाना, ना ही इसको हमने राइस करना है। तो बस हम इसको बना के दूसरी तरफ देखते हैं तो हमारा जो दूध है वो तकरीबन हमारी रिक्वायर्ड रिक्वायरमेंट के मुताबिक बन चुका है और इधर हमारी डो भी रेडी हो चुकी है। तो अब हम इसकी बनाएंगे बॉल्स।
ये देखिए, इसी तरह राउंड में घुमाते हुए आपने बॉल्स बनानी है, बिल्कुल प्लेन। कोशिश करें कि कम से कम क्रैक्स आएँ। ये देखिए, इसी तरह मैं सारी बॉल्स कर रहा हूँ रेडी। ये इसको बॉल को थोड़ा सा प्रेस करना है ताकि चिपटी सी शेप आ जाए। तो मैं साथ के साथ बनाती जा रही हूँ और दूध दूध में डालती जा रही हूँ। दूध जो है वो मैंने बिल्कुल ही दम वाले फ्लेम पे कर दिया है। तो ये देखें, ये साथ ही मैं डाल रही हूँ। ये मैंने सारे डाल दिए हैं। अब मैं क्या करूँगी कि एक बड़ा सा बॉयल देती हूँ इसमें, ताकि हमारी जो rasmalai की बॉल्स हैं वो सब दूध में डूब जाएं, क्योंकि इस टाइम पे आके हमने चम्मच का इस्तेमाल नहीं करना, वरना हमारी बॉल्स टूट ना जाएं, इस बात का डर है। तो ये मैंने इसको बॉयल दे दिया है और हमारी सारी बॉल्स जो हैं वो दूध में डिप हो गई हैं। तो अब मैं फ्लेम को जो है लो पे रख दूँगी और पाँच मिनट के लिए करने दूँगी। तो अब अगर आपने साइड चेंज करनी है तो आप इस तरह हल्के हाथों से बहुत ही प्यार से ट्रीट करेंगे और इसी तरह उनको उलट पुलट करेंगे। ज़्यादा बड़े चम्मच से और एकदम से नहीं मार देना, तो ये ना हो कि हमारी जो रेसिपी है वो उसकी लुक ही ना आए। तो ये तकरीबन है रेडी। तो अब मैं इसको करती हूँ डिश आउट। ये देखिए, ये फूल भी गई हैं और ये बिल्कुल भी कहीं से भी नहीं टूटी, रेडी हैं बिल्कुल। तो मैं इनको फटाफट करके थोड़ा सा गार्निश कर लेती हूँ ड्राई फ्रूट से। मैंने आठ दस पिस्ते और आठ दस जो है आलमंड को कट कर लिया था बारीक, तो मैं उन्हीं से ही इसको गार्निश कर रही हूँ। बहुत ही खुशबूदार और बहुत ही फ्लेवरफुल बनी है। आप भी इस तरह स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। मेरे चैनल पे पाइनएप्पल डेजर्ट और पाइनएप्पल डिलाइट की रेसिपी भी मौजूद है, उनका लिंक मैं आई बटन में दे दूँगी, तो आप काइंडली उनको भी ज़रूर वॉच कीजिए। और ये देखिए, अब मैं आपको इसको चेक करके बताती हूँ। ये देखिए, ये कितनी नरम है और कहीं से भी टूटी नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट है ये। तो ये बहुत मज़ेदार और बहुत ही खुशबूदार बनी है। आप भी इसको घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। ये देखिए जी, बहुत ज़बरदस्त लुक आई है। तो चलिए चलती हूँ, मिलते हैं किसी नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।